NBCC को पीएसयूज के नॉन कोर एसेट के रीडेवलपमेंट का काम सौंपा है। पूरी खबर बताने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं हमारे सहयोगी प्रकाश प्रियदर्शी। प्रकाश, बताएँ क्या ताजा जानकारी है?
देखिए, NBCC के हवाले से हमें काफ़ी इंपॉर्टेंट खबर मिल रही है। सूत्रों के हवाले से जो जानकारी मिल रही है उसके हिसाब से NBCC ने मेगा स्ट्रेटजी तैयार की है, खासकर जो पीएसयूज के पास लैंड असेट्स हैं उनके मोनेटाइजेशन से संबंधित। सूत्र हमें बता रहे हैं कि इस योजना के तहत कई ऐसे पीएसयूज हैं जिसके साथ NBCC की चर्चा चल रही है, जिनके लैंड असेट्स को NBCC आने वाले दिनों में मोनेटाइज करने जा रहा है। अगर आप इस पर नज़र डालें तो कई ऐसी कंपनियां हैं जिसमें BSNL, MTNL शामिल है, भेल, ITA, Prasar Bharati जैसी कंपनियां शामिल हैं जिनके पास काफ़ी लैंड असेट्स हैं जिसको मोनेटाइज करना है। और अगर आप कैटेगरी वाइज देखें तो करीब 3000 एकर्स का लैंड पार्सल है प्रसार भारती के पास, जिसको कि NBCC मोनेटाइज कर सकती है। इसके अलावा 10,000 एकड़ का लैंड पार्सल है BSNL का, तीन, तीन सौ अस्सी एकड़ के आसपास ITA का। ये कंपनियां हैं जिनके पास ये लैंड असेट्स हैं जिसको कि NBCC अलग-अलग कैटेगरी में मोनेटाइज कर सकती है, कमर्शियल पर्पस के लिए, हाउसिंग रिक्वायरमेंट्स के लिए, कंपनी के ओन यूज़ के लिए। इससे कंपनियों की जो ओवरऑल असेट्स की वैल्यू है उसको भी बढ़ाने में मदद मिल सकती है। करीब करीब 1 लाख एकड़ का जो लैंड पार्सल है पीएसयूज के पास, उसको मोनेटाइज करने की दिशा में NBCC एक्टिव डिस्कशन में है। इसके अलावा अगर आप स्टेट्स के, के साथ बात करें, सूत्र हमें बता रहे हैं कि कई राज्यों के साथ भी NBCC की चर्चा चल रही है ताकि बड़े पैमाने पर बड़े साइज़ के जो वेयर हाउसेस हैं उनका कंस्ट्रक्शन हो। इससे फार्मर्स को इस बात की आज़ादी मिलेगी कि लंबे समय तक जो उनके प्रोड्यूस है उसमें रखें और उन्हें प्राइसिंग फ्रीडम भी मिलेगी। तो कई राज्य सरकारें जो हैं NBCC के साथ डिस्कशन में हैं ताकि जो बड़े पैमाने पर वेयर हाउसिंग का कंस्ट्रक्शन है वो भी हो सके।